पटना के खान सर अक्सर चर्चा में रहते हैं, कभी उनके भड़काऊ बयान तो कभी उनके पढ़ाने का तरीका। और एक बार फिर खान सर के एक वीडियो को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। पिछले कुछ दिनों से क्लास में इस्लामोफोबिक गालियों की कई घटनाओं के बीच पटना के फेमस खान सर का एक पुराना वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। Congress नेता Supriya Shrinate ने एक ऐसी पोस्ट शेयर की जहां खान सर उदाहरण दे रहे थे कि कैसे एक वाक्य का अर्थ बदल जाता है जब सुरेश नाम की जगह अब्दुल हो जाता है। देखिए ये वीडियो और फिर हम आपको बताते हैं कि आगे इस वीडियो पर किस तरीके से विवाद छिड़ा हुआ है।
द्वंद्व समास एक ही चीज के दो अर्थ होते हैं, उसी को ना बोलते हैं जी। तो उसमें होता है ना एक तो सुरेश ने जहाज उड़ाया, मतलब सुरेश जहाज उड़ाया। द्वंद्व समास में अब बस इसका नाम चेंज करिए, अब्दुल ने जहाज उड़ाया। सब देखिए लेकिन अंतर हो जाएगा। सुरेश ने जहाज उड़ाया मतलब उड़ाया, और अब्दुल ने जहाज उड़ाया मतलब भड़काया।
Supriya Shrinate ने ट्वीट को शेयर करते हुए लिखा, उस व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाना चाहिए और जो लोग इस बेहुदा बकवास को सुनकर हंस रहे हैं उन्हें सोचना चाहिए कि हम क्या बन रहे हैं। दरअसल वायरल वीडियो में खान सर द्वंद्व समास पढ़ा रहे थे और उन्होंने कहा कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनके दो अर्थ होते हैं। जैसे अगर आप कहें कि सुरेश विमान उड़ा रहा था तो इसका मतलब होता है, अगर आप कहें कि अब्दुल विमान उड़ा रहा था तो इसका दूसरा मतलब होता है। उनका यही मजाकिया लहजे में दिया गया उदाहरण विवाद की वजह बन गया। रेलवे भर्ती बोर्ड परीक्षा के खिलाफ छात्रों के विरोध के बाद हिंसा भड़काने के आरोप में बिहार पुलिस द्वारा बुक किए जाने के बाद खान सर इस साल की शुरुआत में खबरों में थे। मणिपाल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के क्लासरूम के अंदर की घटना के सामने आने के बाद सुरेश अब्दुल का वीडियो फिर से वायरल हो गया। एक मुस्लिम छात्र ने मुसलमानों को आतंकवादी कहने के लिए अपने प्रोफेसर को खरी खोटी सुनाई, जिसके बाद शिक्षक ने माफी मांगी। ऐसे ही एक और घटना राजस्थान से सामने आई है, जब एक मुस्लिम छात्रा ने दावा किया कि इतिहास की कक्षा में पक्षपाती कमेंट करने के लिए अपने प्रोफेसर की आलोचना करने के बाद उसे धमकियों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि खान सर के वीडियो को लेकर कई सोशल मीडिया यूजर्स ने दावा किया कि खान सर का कमेंट वास्तव में व्यंग्यात्मक था और वीडियो का केवल एक हिस्सा शेयर किया जा रहा है, लेकिन जो एक हिस्सा सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है उसमें खान सर साफ कहते हुए सुनाई दे रहे हैं कि अब्दुल और सुरेश से कैसे एक वाक्य का अर्थ बदल जाता है, जो कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम और जातिवाद का एक बहुत बड़ा उदाहरण है, जो कि समाज में गलत है और एक भड़काऊ बयान साबित होता है। अब देखना होगा खान सर के इस वीडियो के बाद विवाद कब तक थमेगा और इस पर कोई कार्रवाई होगी या नहीं। Bureau report, we news.